ओके क्लास अब हम देख लेते हैं इंसर्ट नोड एट एंड अब हमने एक स्ट्रक्चर तो देख लिया, अब बेसिकली हमने देख लिया लिंक लिस्ट में किस तरह से हम लोग लिंक लिस्ट अब लिंक्स लिंक लिस्ट में हमने नोड्स भी तो ऐड करनी है ना। अब हम नोड्स किस तरह से ऐड करेंगे हम वो देखेंगे। अगर लेट सपोज़ हम चाह रहे हैं कि हमारे पास एक ये इस तरह से लिंक लिस्ट बनी हुई है, ठीक है? अब हम चाह रहे हैं कि इसकी इस पोजीशन पर हमारे पास नोड नोड लिंक कर दें ना, हम लोग नोड ऐड कर दें। अब वो नोड हम कैसे एट the and ऐसे क्या ऐड करेंगे? यानी कि हमारे पास हमें करना क्या होगा, जो हमारी ये लेट सपोज़ हमारी लिंक लिस्ट है तो हमें करना क्या है कि ये अगर लिंक लिस्ट है तो इस वाली नो इसमें नल अगर अटैच है तो हमें इससे नल को हटाकर इसमें अपने ओबीजे का एड्रेस देना है, जो हमने ओबीजे इंसर्ट किया है, और उस ओबीजे के साथ नल को कनेक्ट करना है और इस वाली लिस्ट को इसके साथ कनेक्ट करना है। हमने कुछ इस तरह से करना है ना, अगर ये हमारी लिंक लिस्ट है तो। तो हमें कुछ अब ये करना है, हम हम कर रहे हैं insert node at the end. अब हम वो कर किस तरह से रहे हैं, void add node at end का हमने एक फ़ंक्शन बनाया और एक हमने पॉइंटर टाइप ऑब्जेक्ट बना लिया ओबीजे नोड का। पॉइंटर ऑब्जेक्ट होने का मतलब ये है कि ये एड्रेस सेव कर रहा होगा अपने अंदर। उसके बाद हमने क्या कहा, ओबीजे के अंदर डेटा आ जाए, यानी कि लेट सपोज़ यूज़र ने अगर हमारे हमें वन दिया है तो ओबीजे के अंदर वन आ जाए। ये हमारा एक ओबीजे बन रहा है, ठीक है। लेट सपोज़ यूज़र ने वन दिया है। उसके बाद हम क्या कह रहे हैं, if head equals to equals to null, अगर हेड नल है तो इफ़ की कंडीशन ट्रू होगी और ये हो जाए। और हमने जब ग्लोबली ग्लोबली डिफाइन किया था तो हेड को हमने नल किया था। ये देखें node asterisk head equals to null, तो हेड इस वक्त नल है, यस हेड नल है, तो हेड के अंदर क्या हो जाए, ओबीजे क्या हो जाए, हेड में चला जाए। तो हेड के अंदर ओबीजे का एड्रेस चला जाएगा। ये हेड से कनेक्ट हो गया, हेड खुद एक पॉइंटर है। आप लोगों को ये यहाँ पर देखें, ये एक पॉइंटर ही अपने अंदर एक एड्रेस सेव करेगा, तो हेड के अंदर ओबीजे का एड्रेस चला जाएगा, ठीक है। अब हम ये फंक्शन दोबारा कॉल करेंगे। ये फंक्शन एक वक्त में एक ही नोड बनाता है। हम वापस ये फंक्शन कॉल करेंगे तो हमारा एक second let suppose node connect add हुआ है सेकंड, वो है टू। अब वो क्या कह रहे हैं, नॉय और हमने उसके बाद क्या किया, यहाँ पर देखें ओबीजे के अंदर हेड चला गया ना, तो OBJ next equals OBJ next तो वैसे भी हमने स्टार्टिंग में ही नल कर दिया था, तो ये इस तरह से एक नोड ऐड हो गई। अगर हेड नल है तो इस तरह से हमारी एक नोड ऐड हो गई। लेकिन अगर हेड नल नहीं है और ये वाली कंडीशन है कि हमें एंड पे कुछ ऐड करना है, ये तो हमने सिंपली एक नोड ऐड ऐड कर दी, हेड भी वही है नल भी, हेड उसको पॉइंट कर और नल उस वो नल को पॉइंट करिए, ठीक है। मगर अगर हमारे पास ऐसा कुछ हो रहा है कि हमने इस तरह की एक कंडीशन आ गई और हमें वो काम करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक नोड तो इस तरह से ऐड हो गई। अब हमने क्या किया, अब हमारा क्या होगा, वापस ये फंक्शन कॉल करते हैं OBJ equals to new node, वापस एक object type point pointer type object बनाया है, उसका डेटा डाल दिया, उसके अंदर लेट सपोज़ यूज़र ने टू दिया है। OBJ next equals to null कर दिया। अब इसका जो नेक्स्ट है वो हमने क्या कर दिया? नल यानी कि यहाँ पर नल नल पॉइंट एड्रेस आ रहा है। If head equals to null no head null नहीं है तो फिर क्या हो जाएगा? एल्स चलेगा। एल्स के अंदर हम क्या करें? एक टेम्प टाइप का पॉइंटर बना रहे हैं। ठीक है टेम्प टाइप का पॉइंटर बना रहे हैं और उसमें हम हेड डाल रहे हैं। टेम्प पॉइंटर क्या करेगा अब हमारा? अब हम कह रहे हैं टेम्प नेक्स्ट not null ये लेट्स ये जो हेड है ना, हमने ये टेम्प टेम्प में डाल दिया। ठीक है, ये टेम्प में डाल दिया। हेड हेड के अंदर टेम्प को कॉपी कर दिया। टेम्प के अंदर हेड को कॉपी कर दिया। ये देखें, यहाँ पर देखें, ये टेम्प को कॉपी कर दिया। अब हम क्या कह रहे हैं while temp next not equals to null जब तक इसको नल नहीं मिलेगा ना, तब तक ये चलता रहेगा। वाइल का यही मतलब होता है ना। टेम्प का next not equals to null है तो क्या हो जाए? अब यहाँ पर अगर देखिए हम इस कंडीशन में लेट सपोज़ हम यहाँ पर ये वाला जो टू है, इसे ऐड कर रहे हैं, हम यहाँ पर ना इसको, इस टू को यहाँ ऐड कर रहे हैं। तो ये टेम्प हमने हेड डाल दिया। अब टेम्प के टेम्प का जो नेक्स्ट है, वो not equals to नल है। ये देखिए not equals to नल है। ये इसके पास तो ऑब्वियसली इस नोट का एड्रेस होगा ना। इस वाले इस वाले एक्स के पास, इस नेक्स्ट के पास इस नोट का एड्रेस होगा। तो टेम्प का next not equals to null है तो क्या हो जाए temp equals to temp next. तो अगर टेम्प का next not equals to null है तो टेम्प क्या हो जाए? Temp equals to temp next. तो टेम्प का नेक्स्ट ये है तो टेम्प ओवरराइड होकर कहाँ आ जाएगा? यहाँ आ जाएगा। क्यों? क्योंकि कह रहे हैं टेम्प क्या हो जाए? टेम्प इक्वल्स टू नेक्स्ट, तो टेम्प नेक्स्ट हो जाएगा। इसी तरह से फिर से चलेगा ये, फिर से चला, तब अभी भी टेम्प का नेक्स्ट not नल है, तो फिर क्या हो जाएगा? टेम्प ओवरराइड हो जाएगा और टेम्प नेक्स्ट में चला जाएगा। अब टेम्प नेक्स्ट में चला गया। अब क्या है? अब temp next not equal to null है, नो। टेम्प का नेक्स्ट क्या है? नल है। ये लास्ट लास्ट नोड थी ना हमारी, ये थर्ड नोड थी, हम फोर्थ नंबर पे अपनी न्यू नोड ऐड कर रहे थे। तो टेम्प का नेक्स्ट अब क्या हो गया? नल हो गया। तो अब क्या होगा? ये फॉल्स होगी कंडीशन, ये लूप ब्रेक हो जाएगा और यहाँ पर आ गए हम, temp next equals to OBJ हो जाए। अब जो टेम्प का नेक्स्ट जिसके अंदर नल था वो क्या हो जाए? ओबीजे हो जाए। ओबीजे हमारा ये था जो हम ऐड करा रहे थे टू वाला, उसको हमने ओबीजे हो जाए, टेम्प का नेक्स्ट ओबीजे हो गया। और ओबीजे का ने, नेक्स्ट तो हमने स्टार्टिंग में ही नल कर दिया था। यहाँ पे देखें OBJ next equals to null, हमने स्टार्ट पे ही ओबीजे का नेक्स्ट नल कर दिया था। तो अब टेम्प का नेक्स्ट क्या हो गया? ओबीजे हो गया, और ओबीजे का नेक्स्ट तो पहले से ही नल था। तो अब हमारे पास एट एट एंड पे इस तरह से हमारे पास ये नोड क्रिएट हो जाएगा, ऐड हो जाएगा। I hope ये आप लोगों को समझ में आ गया होगा।